नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका आपके अपने चैनल द लर्निंग कैपिटल में। मैं हूं अभिषेक और आज अपन फिर से देख रहे हैं general science practice series based on NCERT। तो चलिए शुरू करते हैं और देखते हैं आज का अपना पहला प्रश्न। आज का अपना पहला प्रश्न है, Production of chlorofluorocarbons, that is also called CFCs gas, which is proposed to be banned in India, is used in which of the following domestic products? तो ऑप्शंस हैं A television, B refrigerator, C tubelight, D cooking gas. तो मुझे लगता है कि ये सभी को पता होना चाहिए, सी एफ सी गैस का जो यूज़ होता है वो होता है किसमें होता है, रेफ्रिजरेटर में। ओके, तो इसका प्रपोजल है कि इसको बैन किया जाए रेफ्रिजरेटर में यूज़ करने से। ओके, लेकिन इसका फिलहाल किसमें यूज़ हो रहा है, रेफ्रिजरेटर में। ये fridge also called as fridge, तो उसका किसमें यूज़ होता है, रेफ्रिजरेटर में। तो इसका जो सही जवाब होगा वो होगा बी वाला। तो चलिए देखते हैं अपन अपना नेक्स्ट क्वेश्चन और सेकंड क्वेश्चन। सेकंड क्वेश्चन है balloons are filled with A nitrogen, B helium, C oxygen, D argon. तो बलून्स में नॉर्मली कौन सी गैस रहती है, ह-, हल्की गैस, उसको लाइट, लाइटर गैस रहती है, उस गैस को क्या बोलते हैं अपन, helium. That makes balloon so light so that they can fly. Okay, helium, इसका आंसर होगा हीलियम, बी वन। बलून में कौन सी गैस भरी रहती है, ये बलून्स गुब्बारों में रहती है हीलियम गैस। ओके, तो चलिए देखते हैं अपन अपना नेक्स्ट क्वेश्चन। थर्ड क्वेश्चन क्या कह रहा है, थर्ड क्वेश्चन है which of the following does not contain a coinage. Okay, तो कोइनेज मेटल, इनमें से कौन सा कोइनेज मेटल नहीं है? A silver and gold, B zinc and gold, C copper and silver, D copper and gold. तो आप ये येलो कलर की जो पीरियोडिक टेबल में सीरीज देख रहे हैं, कॉपर, सिल्वर, गोल्ड और आर जी, ओके, ये चारों आप मेटल्स देख रहे हैं, ये चारों क्या होंगे, कोइनेज मेटल्स होंगे। ठीक है, तो इनमें से जो ऑप्शंस प्रोवाइडेड है वो कौन से कोइनेज मेटल नहीं है। ओके, तो इनमें से कोइनेज मेटल नहीं है जिंक और गोल्ड। ओके, इनमें से कौन से कोइनेज मेटल नहीं है, जिंक और इनमें से कौन से कोइनेज मेटल, जिंक और गोल्ड। ओके, तो इसका जो सही जवाब होगा वो होगा बी वाला। तो चलिए देखते हैं अपन अपना नेक्स्ट क्वेश्चन। नेक्स्ट क्वेश्चन है which metal pollute the air of a big city. कौन सा मेटल बड़े शहरों की एयर को पॉल्यूट करता है? तो इसका जो सही जवाब होगा वो लेड होगा। वो क्या होगा, लेड होगा। कैसे निकलता है, स्मोक से निकलता है, ऐसा होता है, ब्लैक ब्लैक कलर का होता है, ऐसा स्ट्रक्चर होता है उसका। ओके, ऐसा स्ट्रक्चर होता है, तो उसका सही जवाब होगा लेड। व्हीकल्स के, अ, साइलेंसर से निकलता है लेड, तो वो बड़ी सिटीज़ को बहुत पॉल्यूट करता है। तो चलिए देखते हैं अपन अपना आज का पांचवा क्वेश्चन। अपना पांचवा क्वेश्चन है bell metal is an alloy of A nickel copper, B zinc and copper, C brass and nickel, D tin and copper. तो पांचवा जो सही जवाब होगा वो होगा टिन एंड कॉपर। इसका जो सही जवाब होगा टिन एंड कॉपर। जो मंदिरों में घंटा लगा रहता है, बेल, बड़ा सा बेल लगा रहता है, वो कौन से मेटल का एलॉय होता है, टिन और कॉपर का। ठीक है, तो इसका जो सही जवाब होगा वो होगा डी वाला। तो चलिए देखते हैं अपन अपना नेक्स्ट क्वेश्चन। अपना नेक्स्ट क्वेश्चन है water is a good solvent of ionic salts because A it it has a high specific heat, B it has no colour, C it has high dipole moment, D it has high boiling point. तो जो आयनिक सॉल्ट है वो गुड सॉल्वेंट क्यों होते हैं? क्योंकि इसमें हाई डाइपोल मोमेंट होता है। अब आप पूछ रहे होंगे डाइपोल मोमेंट क्या होता है, ये रहा डाइपोल मोमेंट का पूरा डायग्राम, ठीक है। Mu is equal to Q into R, Q is positive charge, while there are two charges, the distance between them is denoted by r, this is r, okay, and this is mu dipole moment, okay, mu is equal to charges into distance, okay. अपन देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन सेवेंथ वाला, which of the following is not an isotope of hydrogen. Hydrogen का आइसोटोप कौन सा नहीं है? A tritium, B deuterium, C protium या डी यट्रियम। तो जो सेवन का सही उत्तर होगा वो होगा डी वाला, ओके। इसका जो सही जवाब होगा वो डी वाला। यट्रियम का वो क्या होता है, एटॉमिक नंबर थर्टी नाइन होता है, सिल्वरिश कलर का होता है, वो हाइड्रोजन का आइसोटोप नहीं है, तो इसका सही जवाब होगा डी वाला, ओके। क्या होगा? डी वाला सही जवाब। चलिए देखते हैं अपन हम नेक्स्ट क्वेश्चन। अपना नेक्स्ट क्वेश्चन क्या बोल रहा है, जो कि एट्थ क्वेश्चन है, the main constituents of pearls are. Pearls मोती होते हैं, A calcium oxide and ammonium chloride, B calcium carbonate and magnesium carbonate, C aragonite and cochlea and D ammonium sulphate and sodium carbonate. तो इसका जो सही जवाब होगा वो होगा calcium carbonate and magnesium carbonate, okay. जो पर्ल्स का जो मेन कंस्टिट्यूएंट होता है वो क्या होता है? Calcium carbonate and magnesium carbonate. Pearls कहाँ से मिलते हैं? बेसिकली सीज से मिलते हैं। पर्ल्स मोती होते हैं, ओके। कुछ फेक भी आते हैं, लेकिन जो असली वाले रियल, रियल पर्ल होते हैं वो महँगे होते हैं, और उनका क्या होता है, कैल्शियम कार्बोनेट होता है उनमें और मैग्नीशियम कार्बोनेट होता है, ठीक है। तो इसका जो सही जवाब होगा वो क्या होगा? बी वाला। चलिए देखते हैं अपन अपना नेक्स्ट क्वेश्चन। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या कह रहा है, एमलगम्स आर. एमलगम्स क्या होते हैं? A highly coloured alloys, B alloys which contain mercury as one of the content, C alloys which have great resistance to abrasion and D alloys which contain carbon. तो इसका जो सही जवाब होगा वो होगा alloys which contain mercury as one of the contents. ये आप पहले जानिए एमलगम क्या होता है। एमलगम होता है जो दा-, दांतों के बीच में भरा जाता है ताकि दांतों के पकड़ मजबूत हो। ऐसा देखिए ये सिल्वर कलर का एमलगम है, ये देखिए ये है एमलगम, ऐसा दांतों के बीच में भरा जाता है ताकि दांतों की पकड़ मजबूत हो, ओके। ये एमलगम। और क्या होते हैं, which contain mercury as one of the elements. Mercury होगी क्योंकि ये सिल्वरिश कलर का है, सिल्वरिश कलर आ रहा है इसमें मरकरी करंट, तो ठीक है। एमलगम्स क्या होते हैं, alloys which contain mercury as one of the contents. उसका सही जवाब होगा बी वाला, ओके। चलिए देखते हैं अपन अपना नेक्स्ट क्वेश्चन और होगा टेंथ क्वेश्चन। टेंथ क्वेश्चन क्या कह रहा है, which of the following is the lightest metal. सबसे लाइटेस्ट मेटल कौन सा है? तो बगल में डायग्राम दिया हो तो आसानी से कोई भी समझ सकता है। A mercury, B lithium, C lead, D silver. तो फिर इसका जो सही जवाब होगा वो होगा ऑब्वियस सी बात है लिथियम, क्योंकि मैंने बगल में पहले से ही डायग्राम दे चुका है तो कोई भी गेस कर सकते हैं इस आंसर को। तो लाइटेस्ट मेटल कौन सा होगा? लिथियम। इसका जो सही जवाब होगा लिथियम, ओके। इसका जो एटॉमिक नंबर होता है वो थ्री होता है। Hydrogen helium lithium third number पर आता है लिथियम ओके तो इसका जो सही जवाब होगा वो होगा लिथियम। तो चलिए बढ़ते हैं अपन अपने नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। अपना नेक्स्ट क्वेश्चन क्या कह रहा है? Which the following metals remain in liquid for under normal condition. ऐसा कौन सा मेटल है जो लिक्विड में रहता है नॉर्मल कंडीशंस के ऊपर? ओके तो ऑप्शंस पढ़ते हैं अपन। A radium, B zinc, C uranium, D mercury. तो ऐसा मेटल है मरकरी, क्योंकि मैंने बगल में डायग्राम भी दिया हो, बहुत ऑब्वियस है गैस करना इसको। इसका जो सही जवाब होगा वो होगा मरकरी। ओके सही जवाब होगा मरकरी। ऐसा लिक्विड फॉर्म होता है, but it is it is the only metal which is in the liquid form. Okay इसका जो सही जवाब होगा वो होगा मरकरी। चलिए अपन देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन और twelfth question. Potassium permanganate is use for purifying drinking water because. A option में पढ़ देता हूँ। A it is a sterilizing agent, B it dissolves the impurities of water, C it is a reducing agent, D it is an oxidizing agent. Chemistry के प्रैक्टिकल्स वगैरह में बहुत यूज़ होता है पोटेशियम परमैंगनेट, ये पिंक कलर का होता है, लेकिन इसका सही जवाब क्या होगा? प्योरीफाइंग ड्रिंकिंग वाटर बिकॉज, क्योंकि it is an oxidizing agent. Okay ये टाइट्रेशन वगैरह में यूज़ होता है, पर ये क्या होता है, ड्रिंकिंग वाटर को प्योरीफाई कर देता है क्योंकि ये ऑक्सीडाइजिंग एजेंट होता है। ओके इसका जो सही जवाब होगा वो होगा डी वाला। सही जवाब क्या होगा? डी वाला। ओके इसका सही जवाब होगा डी वाला। ऐसे पिंक कलर का होता है तो बॉटल है। तो चलिए देखते हैं अपन अपना नेक्स्ट क्वेश्चन और थर्टीन क्वेश्चन। थर्टीन क्वेश्चन क्या कह रहा है? Which of the following is an element? A ruby, B sapphire, C emerald, D diamond. तो मैंने पहले से बगल में डायमंड का वो दे दिया है, डायग्राम दे दिया है, तो अब पहले से आप समझ सकते हैं कि इसका आंसर क्या होगा। ऑब्वियस सी बात है, डायमंड ही होगा। मैंने कल बताया डायमंड क्या होता है। Diamond is the hardest material present on earth और इट इज़ एन एलो, एक और क्या था ये एलोट्रॉप का, ये कार्बन का allotrope. Okay diamond is the hardest and graphite is the softest था, कल मैंने बताया था ऑप्शन में किसी। और, और एलिमेंट क्या है इनमें से, चारों में से डायमंड एक एलिमेंट है। ओके इसका सही जवाब होगा डी वाला। तो चलिए देखते हैं अपना चौदहवां question, fourteen question. Marsh gas is, marsh gas methane gas का दूसरा नाम है। तो A nitrogen, B ethane, C methane, D hydrogen. तो मीथेन गैस का दूसरा नाम क्या है? Marsh gas, C H four से डिनोट करते हैं उसको। उसमें क्या क्या होता है? कार्बन हाइड्रोजन होता है, उसका फॉर्मूला होता है सी एच फोर। तो मार्श गैस क्या होता है? मीथेन होता है। बस मीथेन का दूसरा नाम क्या है? मार्श गैस। ओके तो इसका सही जवाब क्या होगा? मीथेन होगा। फोर्टीन का सी। ओके सही सही जवाब होगा सी वाला। ये उसका पूरा मैंने वो दिया हुआ, इंट्रोडक्शन दिया हुआ, आप देख सकते हैं ये इंट्रोडक्शन। तो इसका सही जवाब होगा मीथेन होगा। चलिए देखते हैं अपन अपना आज का लास्ट क्वेश्चन। आज का लास्ट क्वेश्चन क्या कह रहा है? LPG consist of mainly. LPG घरों के गैस के सिलेंडर पे जो गैस रहती है उसको एलपीजी कहते हैं। उसमें क्या होता है? A methane, ethane and hexane, B ethane, hexane and nonane, C methane, hexane and nonane, D methane, butane and propane. तो मुझे लग रहा है इसका आंसर सभी को पता होगा, बहुत ही आसान क्वेश्चन है। इसका जो सही जवाब है डी वाला, मीथेन, ब्यूटेन एंड प्रोपेन।
ये बहुत आसान क्वेश्चन था। इसमें एलपीजी में मेनली क्या होता है? Methane, butane and propane. LPG का फुल फॉर्म भी आता है, उसका फुल फॉर्म क्या होता है? लिक्विफाइड पेट्रोलियम गैस। ये जो नॉर्मल सिलेंडर्स आप देख रहे हैं, गैस सिलेंडर्स, उसमें क्या होती है? लिक्विफाइड पेट्रोलियम गैस। और वो एलपीजी किसमें कंसिस्ट होती है? मीथेन, ब्यूटेन और प्रोपेन में। ये था आज का हमारा आखिरी क्वेश्चन। ऐसी ऐसी सीरीज़ को देखने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और कमेंट करके बताइए कैसा था वीडियो, और मैक्सिमम से मैक्सिमम लोगों तक शेयर कीजिए। आज का हमारा वीडियो देखने के लिए धन्यवाद।